दोस्तों ये देखिए बहुत उदास है, क्या हम बताएं, इनको बताइए आप लोग कि ऐसे उदास नहीं, अभी जो नया साल आ रहा है उसमें आपको खुशियाँ ही खुशियाँ मिले।
दोस्तों आप लोग को क्या बताएं, मतलब हर साल हम लोग भी बहुत इंजॉय करते थे। फर्स्ट जनवरी के एक दिन पहले, जैसे इकतीस तारीख जब आता था ना, हम लोग केक लाते थे, बारह बजे रात को काटते थे और पूरा सेलिब्रेट करते थे, बाजा वाजा बजा करके अच्छा अच्छा खाना बनता था। इन दोस्तों इस साल तो लग रहा है कि ना कहीं घूमने जा पाएंगे, ना कुछ सेलिब्रेट करेंगे, ना कुछ नहीं, एकदम सुनसान इलाका में अकेले पड़े हैं एकदम। तो बताइए आप लोग मायूस नहीं होंगे? बीता हुआ दिन याद कर रहे थे और क्या, यही सब बात।
अरे ऐसा नहीं कहा जाता यार, अभी जो नया साल आ रहा है वो खुशी खुशी रोज खुशी मिलेगा आपको।
यही कहल जाला दोस्तों, समय बहुत बलवान होता है, समय हंसाता है, समय रुलाता है, समय का खेला कोई समझ भी नहीं पाता है। समय इंसान से जो करवा दे, मरता क्या नहीं करता, और यही सब है। और दोस्तों क्या बताएं आप लोगों को, यहाँ पर तो अगर मुझे कुछ हो जाएगा तो चिल्लाने पर भी कोई नहीं आएगा, क्योंकि मेरी आवाज़ उतना दूर जा ही नहीं पाएगी। साइलेंट मोड में है।
काहे ऐसा उल्टा सीधा बात करती हो यार, हरदम डरवाती रहती हो।
क्या हम कर क्या डरवाते हैं हम, किसको डरवा रहे हैं बताइए?
तुम जानते हो कि हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं।
रहने दीजिए, झाड़ पे मत चढ़ाइए, झाड़ पे चढ़ेंगे दांत टूट जाएगा मेरा, गिरेंगे तो, तो इसलिए झाड़ पे चढ़ाने के लिए रहने दीजिए, ठीक है। हम जानते हैं
अगर किसी से प्यार करो तो झाड़ पे चढ़ाते हैं, सच्चाई भी नहीं बनाते बता सकते।
प्यार करिए, अपने तक रखिए, इजहार करने का क्या ज़रूरत है।
अरे तो आपको कैसे पता चलेगा कि हम आपसे प्यार करते हैं?
चिल्लाने से नहीं पता चलता, आदमी फीलिंग से पता चल जाता है कि हाँ कौन किससे पता चलता है, तभी तो मेरे साथ रहते हैं, ये भी चाहिए।
तो तुमको नहीं पता चलता कि हम तुमसे प्यार करते हैं। हम्म। ए छन छन, तुम मम्मी से प्यार करती हो?
इतना दिन तो नहीं थे साथ ना।
हाँ।
कितना प्यार करती हो?
बहुत ज्यादा।
तब भी कितना बता दो।
बहुत ज्यादा।
तुम घर क्यों नहीं जा रही हो दोस्तों? ये जब से मम्मी आई है तब से घर नहीं जा रही है दोस्तों। देखिए इसको बताइए आप लोग कि घर जाए, कपड़ा उपड़ा चेंज कर ले तब आ जाए।
ये तो हमारा लड़का है, ये तो हमारा लड्डू पेड़ा है।
जब से आई है दोस्तों तब से एक ही कपड़ा पहनी है, घर नहीं जा रही है कि जाके वहाँ पे कम से कम कपड़ा चेंज कर ले, बदल ले।
दोस्तों जान रहे हैं क्यों नहीं जा रही है, सोच रही है हम घर चले जाएंगे तो मम्मी फिर भाग जाएगी छोड़ के।
नहीं भागेगी मम्मी बेटा, कहीं नहीं भागेगी।
<laughs> भाग जाएगी, कहीं नहीं भागेंगे बेटा, हम कहाँ भागेंगे अपन बेटा अपन लड़का छोड़ के हम कहाँ जाएंगे?
जाओ घर पे कपड़ा चेंज करो। लिया जा रहे थे कपड़ा चेंज करने के लिए।
हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे।
हम्म? ये नहीं जाएगी दोस्तों, क्या बताएं, नहीं जाएगी तो क्या कर सकते हैं। कल इसका कपड़ा उपड़ा ला के पहना दीजिएगा आप ही।
अरे तो वहाँ नहा वहा पहन लेती है, ठंडा पानी वहाँ तनी गर्म पानी मिलेगा।
नहीं, हम नहाएंगे नहीं, हम कपड़ा चेंज करेंगे। ठंडी के मौसम में कौन नहाता है?
<laughs> ये पहली तारीख है बेटा, नहाए पड़ी।
नहीं, ठंडी के मौसम में कौन
कल नहीं,
नया नया आ
नहाता है?
<laughs>
तो दम पुअरा लगा के पानी गरमा दे नहा लिया तो ठीक, चूल्हा के पानी गरम कर लिया,
ठंडी के मौसम में कौन नहाता है?
लेकिन घरे ना जाई।
लेकिन ही घरे ना जाए। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, नहीं जाएगा तो क्या हुआ, मम्मी के पास ही है ना, दूसरे के पास नहीं है ना।
<laughs> नहीं, तुम्हारी मम्मी कहीं नहीं भागेगी बेटा, तुम फालतू में परेशान हो रही हो।
हम कहीं जाएंगे नहीं बेटा, अगर जाना रहता तो कल ही ना चले गए होते।
हैं?
ना।
दोस्तों हम जाने वाले थे ना, लेकिन इन्हीं लोग के वजह से नहीं गए। ये लगी रोने, रिया लगी रोने, सिया लगी रोने, मम्मी मेरी सासू जी लगी रोने, सबका तो बतिये छोड़ दीजिए। मम्मी मेरी रोने लगी, पापा बोलने लगे कि रहने तो नहीं जाओ, यहीं रहो, जो होगा देखा जाएगा। दोस्तों जब परिवार साथ है तो अब उनको क्या हो सकता है।
अरे तुमको कुछ नहीं होगा यार, हम है ना। अब तुम जहाँ जाओगे वहाँ हम लोग भी जाएँगे। अगर तुमको जेल में बंद करेंगे तो हम लोग जेल के बाहर बैठेंगे, वहीं पे अपना रोटी पकाएँगे खाएँगे, है ना छन छन। वहीं चलल जाई, गैस उस लेके चलल जाई, गाड़ी में सब सामान लेके चलल जाई।
ई का बतियावती है? ई तो कहती है कि मम्मी निकली जेलिया में तो हम चिन्हबे नहीं करे।
अरे उ सोचत ये पिक्चरवा वाला हाल कि दस साल बीस साल पच्चीस साल में निकलबू, एक ही लगता कि वो तब तक बूढ़ा उढ़ा जइबू, जैसे पिक्चर देखे ले ना।
दोस्तों देखिए आप बैकग्राउंड से आप लोग को आवाज़ मिल रहा होगा कि डीजे चल रहा है, गांव में सेलिब्रेशन सब, सब लोग कर रहे हैं। वही पुराना वाला दिन याद आ रहा है दोस्तों। और आप लोग को क्या बताएं दोस्तों, जब हमारी शादी हुई थी नई नई ना, तो मतलब जब मैं आई थी नई नई, जब शादी हुई थी पहली बार मेरे हस्बैंड जब मुझे ले गए थे घुमाने के लिए, उसकी एक दिन यानी कि इकतीस तारीख है आज ना, आज ही के दिन दोस्तों, आज से सोलह साल पहले मेरे हस्बैंड का एक्सीडेंट हुआ था, बहुत ख़तरनाक।
हाँ।
इनके हाथ पे टाली चढ़ गया था, हाथ इतना मोटा सूज गया था, लेकिन प्यार इतना गहरा था दोस्तों ना कि दूसरे दिन इतना हाथ सूजा था फिर भी मुझे साइकिल पर बैठा के लेके गए थे मोतीराम तक। और उसके मोतीराम से हम लोग ऑटो से बैठ के गए थे गोरखनाथ।
नेट पकड़वा दे बा।
हम्म।
वहाँ पे हम लोग पूरा एंजॉय किए थे, घूमे घूमे उमे थे हम लोग, अच्छे से एंजॉय किए थे।
मम्मी नेट पकड़ा दो।
वही चीज़ दिन याद आ रहा है दोस्तों कि मतलब जब हम लोग कुछ नहीं थे, हमारे पास कुछ नहीं था, तब मेरे हस्बैंड मुझे मतलब सब जगह लेके जाते थे। अभी हमारे पास तीन तीन बच्चे हो गए हैं और जेल हो गया, मतलब मेरे को समझिए जेल ही है इसको कहा जाता है। जब परिवार का भार सर पे आता है तो माँ बाप जो होते हैं अपना इंजॉयमेंट, अपना आज़ादी सब भूल जाते हैं।
पापा ए मेरी
माँ बाप जो होते हैं ना अपनी आज़ादी भूल जाते हैं, बच्चों पर फोकस करते हैं कि बच्चों को कैसे पढ़ाएं, कैसे लिखाएं, उसको आगे बढ़ाने के लिए सोचते हैं। अपना सब जितना इच्छा होता है, अरमान होता है, सब माँ बाप जो होता है ख़त्म कर देते हैं। तो ऐसे हमारे साथ भी है दोस्तों। जाने वाले थे हम लोग भी, लेकिन बच्चों के लिए जाने वाले थे, लेकिन दोस्तों ठंडी बहुत ज़्यादा है और जाने से क्या फ़ायदा, कुछ फ़ायदा नहीं है, खाली खर्चा होगा, फ़ायदा तो कुछ होने वाला नहीं है। यही सोचे हैं पूरा तीनों लोग बच्चों को यहीं पर बुला कर कल सुबह, और धूप होगा तब भी ठीक है, नहीं होगा तब भी ठीक है, आग तो जलेगा ही। और कुछ यहीं पे अच्छा अच्छा बनाएंगे अपने हाथों से, बच्चों को खिलाएंगे, अपने भी खाएंगे, एंजॉय करेंगे फैमिली के साथ। और क्या, कहीं घूमने नहीं जा पाएंगे दोस्तों क्योंकि ठंडी उंडी लग जाएगा बच्चों को तो दिक्कत हो जाएगा। और इस साल आप लोग को क्या बताएं, ठंडी वाला कपड़ा नहीं खरीद पाए हैं, हमारे बच्चों का भी नहीं खरीद पाए, ना मेरा खरीद पाए, ना मेरे हस्बैंड का। तो अभी ठंडी वाला कपड़ा भी हमारे पास उतना अच्छा नहीं है कि मतलब हम कहीं जा सकें, इसी वजह से नहीं जा पा रहे हैं, कपड़े की वजह से और नहीं जा पा रहे हैं। और घर पे रहते हैं तो धो पीच करके खोज खोज करके रखते हैं, अब घर पे नहीं है तो दिक्कत है, ये सब बात है दोस्तों, क्या करें।
दोस्तों क्या करेंगे, थोड़ा सा मजबूरी है और कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल चला जाएगा, समय है। देखिए थोड़ा सा दुख हम लोग काटेंगे तो एक दिन सुख सुख ही मिलेगा। और आज भी हम लोगों का प्यार वैसे ही है जैसे पहले था, इसमें कम नहीं है। बच्चे भी हैं, लेके जाएंगे तो बच्चों को भी लेके जाएंगे अब, और बच्चों को छोड़ के नहीं न कहीं जा सकते हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है।
दोस्तों पिछले साल ले गए थे बच्चों को, नौका विहार ले गए थे और बुढ़िया माई के स्थान पे ले गए थे।
चार पाँच दिन में घुमा देंगे, घुमा देंगे चार पाँच दिन में।
दो तीन दिन बाद देखते हैं, कल नहीं अगर जाएंगे तो परसों चले जाएंगे, कोई आ रहा होगा तभी जा रहा है।
देखिए कोई आ रहा है क्या? हम्म। हम्म।
कल अगर नहीं जाएंगे दोस्तों तो परसों, क्योंकि कल भीड़ भी बहुत ज़्यादा रहेगा ना, जाने का कोई मतलब नहीं होता है। और सब्सक्राइबर भी कुछ अच्छे भी मिलेंगे, कुछ बुरे भी मिलेंगे, तो उल्टा सीधा सवाल पूछेंगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ, जो भी मिल रहा है तो यही बातें पूछ रहा है। तो ये सब बात है दोस्तों। तो भीड़ में ना जा करके हम लोग थोड़ा सा जब खाली हो जाएगा तब लेके जाएंगे बच्चों को। वैसे भी ठंडी भी बहुत ज़्यादा है।